Yo ladies and gentleman, हम एक बार एक मिनट <laughs> हम एक बार फिर से वापस हैं माइनक्राफ्ट में। आपको याद होगा पिछली बार हमने ये घर बनाया था जो कि बहुत ही ब्यूटीफुल लग रहा है, और ऑब्वियसली ये मेरा Starter Base है। इसके बाद मैं एक मेगा Base पे जाऊंगा, लेकिन जब तक हम यहाँ हैं तब तक हमें इसे पूरे अच्छे से रखना होगा। तो अभी मेरा जितना भी सामान मैं ओन करता हूँ वो सब यहाँ पड़ा है। मैं माइनिंग पे गया था, मैंने रेड स्टोन ढूंढे, आयरन ढूंढा और भी बहुत सारी चीज़ें मैंने क्राफ्ट करी हैं तब से। और अब मेरे को फर्नेसेस लगानी है यहाँ पे, तो मैंने 6 फर्नेसेस और बना लिए हैं, एक मेरे पास ऑलरेडी थी, तो सारी मैं यहाँ पे फिल कर दूँगा। और पता नहीं इसमें कुछ एक मस्त फील सी आती है जब हम बहुत सारी फर्नेसेस देखते हैं। वाह, मुझे पता नहीं था कि पूरी परफेक्ट लाइन हो जाएगी। तो यहाँ पे हमारा स्टोन पक रहा है, मतलब कॉबल स्टोन से नॉर्मल स्टोन बन रहा है यहाँ पे। और मुझे ये बहुत सारा चाहिए होगा क्योंकि मुझे स्मूथ स्टोन बहुत पसंद है, और स्मूथ स्टोन एक ऐसी चीज़ रहेगी जो हमारे मेगा Base में बहुत ही ज़्यादा मात्रा में होगी। सॉरी मेरी वॉइस क्रैक हो रही है बीच बीच में, बट कोई बात नहीं। और हमारे पास फ़िलहाल कोल भी बहुत कम है, तो हमें ये कॉबल स्टोन भी है जितना भी, ये सब पकाना होगा। और शायद आप वंडर कर रहे होंगे कि मैं इतने आराम से क्यों बोल रहा हूँ आज के एपिसोड में। वो इसलिए क्योंकि मेरे घर पे बहुत सारे लोग हैं इस समय। I mean मेरे डैड मॉम सब घर पे हैं। और आज का एपिसोड बहुत ज़्यादा बेस्ड होगा माइनिंग और बिल्डिंग पे। मैं कोशिश करूँगा अपना ये Starter Base जो है कंप्लीट कर दूँ आज के एपिसोड में। अब अगर मैं आपको बाहर जाके दिखाऊं तो ये अभी मेरे घर की हालत है। आप देख सकते हैं कि ये जो व्यू है एकदम परफेक्ट है, स्पेसिंग भी बढ़िया है और बाहर का लैंडस्केप बढ़िया है, लेकिन एक चीज़ मिसिंग है जो कि है रूफ, और वो बहुत इम्पोर्टेंट है। मैं सोच रहा हूँ कि फर्स्ट फ्लोर भी बनाऊँ, और जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने चेस्ट रख दी हैं। स्टोरेज सिस्टम भी हम जल्द ही यूज़ करेंगे। और आप देख सकते हैं मैंने बहुत सारी वुड भी काटी थी ताकि हम फ्लोरिंग ऊपर की कंप्लीट कर सकें। तो जैसा कि आपको पता है कि मैं स्टोन पूरा पिघला रहा हूँ, वो इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि ये स्टोन कटर हमारे मदद करने वाला है उस चीज़ के लिए। और वो चीज़ ये है कि ये जैसे कि आप देख सकते हैं इन सभी फर्नेसेस में स्टोन पक रहा है। तो मेरे को सीढ़ियाँ चाहिए वहाँ के लिए, वहाँ पे मेरी माइन है और उस माइन में मेरा बार बार सर टकराता है, तो मेरे को जितने भी मेरे पास स्टोन है जो कि मैं यूज़ नहीं करूँगा, वेस्ट स्टोन जो कि होंगे, उन सब से मैं सीढ़ियाँ बनाऊँगा ताकि मैं वहाँ पे यूज़ कर सकूँ। And it's not going to be pretty. ये सुंदर के लिए नहीं कर रहा हूँ मैं, सुंदरता के लिए नहीं कर रहा हूँ, मेरे को बस अपना सर बार बार नहीं टकराना माइंड में। और वैसे भी ये एरिया जो है मैं जल्द ही छोड़ के चला जाऊँगा। तो अभी फ़िलहाल मैं सिर्फ वेस्ट मटेरियल यूज़ कर रहा हूँ, जैसे कि डायराइट, एंडीसाइट, इन सब से मैं स्टेयर्स बना रहा हूँ ताकि मैं स्टोन जो है जितना हो सकता है उतना सेव करूँ, क्योंकि अभी नॉर्मल स्टोन मेरे लिए बहुत ही एसेंशियल है। तो अब हम बाहर जा रहे हैं ताकि मैं आपको माइन दिखा सकूं जो मैंने बनाई है। और हाँ, सॉरी, मुझे माफ़ कर दो, मैं बार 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 बोट बनाना भूल जाता हूँ। मैंने अभी तक अपनी माइन से अपने घर तक कितने चक्कर काटे होंगे और मैं बार बार बोट बनाना भूल जाता हूँ, जबकि मुझे पता होता है कि मेरे को बोट की ज़रूरत पड़ेगी। लेकिन आपको पता है कितनी ज़्यादा एडिक्टिव है माइनक्राफ्ट, इसमें हर छोटी से छोटी चीज़ पे आप डिस्ट्रैक्ट हो सकते हो। सॉरी, मैं फिर से डिस्ट्रैक्ट हो गया था, मेरे को अपनी माइन पे जाना है। मेरे पास आयरन नहीं है, वरना मैं इस आयरन गोलम की बेचारे की हेल्प कर देता, पूरा टूटा पड़ा है। तो मेरी जो माइन है वो यहाँ है। जी हाँ, मैंने स्पॉनर के नीचे ही माइन बना दिया। तो आप देख सकते हैं ये बस ब्लॉक है, तो मेरे को यहाँ पे स्टेयर्स लगानी है। ये बहुत टाइम लेने वाला है। और हम पहुँच ही गए। तो ये वाई लेवल 12 है और अभी फ़िलहाल यहाँ पे ऐसे, ओ, और अब मुझे ये सारे एक एक ब्लॉक करके <laughs> तोड़ने भी पड़ेंगे ताकि मैं जल्दी से ऊपर जा सकूँ। और ये स्टेयर्स लगाने से ज़्यादा पेनफुल है। मैं अभी आधा ऊपर भी नहीं पहुँचा हूँ और मुझे ऑलरेडी 45 सेकेंड्स हो चुके हैं खोदते हुए। थोड़ा सा और, ओ वो फाइनल ब्लॉक था। लेकिन अब प्रॉब्लम ये है कि मेरे को सारी टॉर्चेस साइड में लगाते हुए नीचे भी जाना है, क्योंकि मैं सारी टॉर्चेस जो है वो ऊपर प्लेस करता था जो ब्लॉक मैं तोड़ते हुए आ रहा था। <laughs> मेरी बहुत बड़ी ओ फ्री आयरन। हाँ तो मैं कह रहा था मेरी ये बहुत बड़ी बेवकूफ़ी है। मे बी अगर हम यहीं पे इसे स्मेल्ट कर लें तो हम हमारे मिस्टर आयरन गोलम को ठीक भी कर सकते हैं। Now it's time for some mining. और मैं यहाँ पे थोड़ी सी स्ट्रिप माइनिंग किया था, मेरे को कुछ रिसोर्सेज मिले थे यहाँ पे। जैसे मेरे को आयरन मिला होगा तो मैं इसे सील कर देता हूँ। लावा की आवाज़ आ रही है, मैं उस पर ध्यान नहीं दूंगा। <laughs> तो अब चैलेंज शुरू होता है डायमंड ढूंढने का। तो मैं मिलता हूँ आपको एक टाइम लैप्स के साथ। मेरी पिकैक्स टूट गई। हमेशा मेरे साथ ही ऐसा क्यों होता है? पिछले एपिसोड में भी मेरे साथ ऐसा हुआ था। अब मेरे को ऑल the way अपने घर जाना पड़ेगा सिर्फ एक स्टूपिड सी पिकैक्स लेने। लेकिन I am glad that मैंने ये स्टेयरकेस बनाया, मेरे को बहुत ज़्यादा टाइम बचाता है ये। Only if I had some wood, मैं क्राफ्टिंग टेबल और स्टिक बना के बना लेता अभी यहीं पे। और यहाँ पे भी मैं स्टेयर लगा देता हूँ। Guys don't worry, at some point we will have all the essentials for mining in our mine. Maybe हाँ और बना लेनी चाहिए। <laughs> मैं सोच रहा था कि एक बनाऊं या दो बनाऊं, फिर मैंने जितनी बन सकती थी मैंने बना दी। और इस बार मैं कुछ नहीं भूलूंगा, मैं अपने मिस्टर आयरन गोलम के लिए आयरन भी लेके जाऊंगा। पहले मैं चेक कर रहा हूँ कि मेरे पास सब कुछ है या नहीं। एंड डिसाइड डर्ट काम की नहीं है। सो पहली चीज़ जो मैं करना चाहता हूँ वो है हमारे आयरन गोलम को ठीक करना, क्योंकि ये बेचारा प्रोटेक्ट करता होगा हमारे विलेजर्स को। And he is up and running. मेरे को जानवरों से इतना ज़्यादा प्यार है कि मैं गेम में भी उन्हें कुछ नहीं करता। I know iron golem जानवर नहीं है, लेकिन फिर भी, लेकिन कभी कभी मेरे को कुछ जानवर मारने भी पड़ते हैं कुछ चीज़ों के लिए। लेकिन ये गेम है तो I know कुछ फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन मुझे अच्छा नहीं लगता। और मैं यहाँ पे एक दीवार बना रहा हूँ क्योंकि मेरे को डर रहता है कि मैं यहाँ से गिर ना जाऊँ। Okay broskies, it's now time lapse time. वो what?
मैंने अभी माइनिंग शुरू करी है और मुझे Diamonds मिल गए। मुझे यकीन नहीं हो रहा अभी इतनी जल्दी। मैंने लिटरली अभी माइनिंग शुरू करी है। मैंने सोचा थोड़ा सा कोल इकट्ठा कर लेता हूँ क्योंकि फर्नेस के काम आएगा। ओह, यहाँ पे और है। ओह my God, मुझे सीरियसली नहीं लगा था कि इतनी जल्दी हम ये चीज़ें ढूंढ लेंगे। थोड़ा साइड हट के खोदना चाहिए क्योंकि लावा कहीं भी हो सकता है। हाँ, तो मैं कह रहा था क्योंकि मैं स्पॉनर और विलेज के साथ, स्पॉन एरिया के साथ इतना लकी हो चुका था, तो मुझे लगा था पक्का माइनिंग में तो मैं अनलकी निकलूंगा ही, मेरे को Diamonds इतनी आसानी से नहीं मिलेंगे। एंड गॉड ओ गॉड, क्या हम लकी हैं। यस, मैं अब इसके सराउंडिंग एरिया को खोद रहा हूँ ताकि मैं चेक कर सकूँ कि कितने Diamonds हैं ये टोटल। मे बी ये 4 हो सकते हैं। ओह नहीं, ये 6 हैं। 1 2 3 4 5 6। इसके आगे तो नहीं होने वाले क्योंकि वहाँ से माइन है। हाँ यस, नीचे भी नहीं है। Okay, I am just making it sure. Now it's time for diamonds to be mined. मैं सीरियसली चाहता था कि मैं फॉर्च्यून पिकैक्स तब तक रेडी कर लूं, लेकिन फिर याद आया कि फॉर्च्यून पिकैक्स बनाने के लिए भी मेरे को Diamonds चाहिए होंगे और I am not going to complain about it. Look at them, how glorious. Anyways, let's continue to mine. By the way guys, मैं आपको बहुत बहुत thank you कहना चाहूँगा क्योंकि पहले एपिसोड पे इतना ज़्यादा सपोर्ट मेरे को मिला। मतलब मेरे इस चैनल पे 2500 सब्सक्राइबर अब जाके हुए हैं और आपने ऑलरेडी मेरे को इतना ज़्यादा सपोर्ट दिखाया। I mean 5000 views, it is just amazing. और अब क्योंकि मैं इतनी देर से माइनिंग कर रहा हूँ तो मुझे बाहर जाना चाहिए और थोड़ा बाहर का लुक देखना चाहिए, क्योंकि मैंने कहा है इस एपिसोड में मैं अपना पूरा Base कंप्लीट कर लूँगा और मुझे उस पर काम करना होगा अगर मेरे को एक एपिसोड में उसे ख़त्म करना है तो। मेरे को इस वाली माइनिंग से कुछ ज़्यादा ख़ास हाथ नहीं लगा, बस Diamonds मिले थे मेरे को, वही एक अच्छी चीज़ मिली थी। उसके बाद कुछ आयरन मिला, कुछ रेडस्टोन मिला और 10 गोल्ड इनगट्स मिले मेरे को। मतलब जो भी मिला इतना ख़ास नहीं था Diamonds को छोड़ के, लेकिन I am okay with it. अब मैं थोड़ा सा सोच रहा हूँ कि मैं स्टेयर्स कहाँ बनाऊँगा, मतलब सभी जगह परफेक्ट नहीं लग रही, बट this spot यहाँ से मैं ऊपर की तरफ बना सकता हूँ, लेकिन ये स्टोरेज रूम के बीच में आ सकती है मे बी। लेकिन इससे परफेक्ट स्पॉट, ये पानी कितना अनोइंग है यार। हाँ, तो इससे परफेक्ट स्पॉट मेरे को नहीं मिला तो मैंने यहीं पे बना दी। मे बी वो सीन मैंने काट दिया होगा वीडियो में, क्योंकि बहुत एम्बेरसिंग था, मैं ऊपर से दो बार गिरा। मैं कुछ इस तरीके से चेस्ट तक पहुंचने की कोशिश कर रहा था, लेकिन मैं नीचे गिर गया। So things have started to change. अब मेरे पास ये लास्ट स्टैक ऑफ स्लैब्स बचा है, कंप्लीट तो हो जाना चाहिए इसमें, लेकिन मेरे को इसके आउटर रिंग भी बनानी है इसकी, और मेरे को सोना पड़ेगा। मैंने जितना सोचा था उससे ज़्यादा चीज़ें टाइम लेती हैं माइनक्राफ्ट में, क्योंकि हर चीज़ मैनुअली बनानी पड़ती है, एक एक ब्लॉक हमें खुद से प्लेस करना पड़ता है। और स्टार्टिंग में मैंने इतना बड़ा Base बना के गलती करी है, लेकिन maybe we will spend some time here, so I must not regret it. और मुझे और भी ज़्यादा वुड चाहिए अपने घर को कंप्लीट करने के लिए। मैं सीरियसली बता रहा हूँ, मेरे को मेगा जो Base है अपना वो अभी से बनाने का मन कर रहा है, क्योंकि मैं माइनक्राफ्ट सर्वाइवल वर्ल्ड में मेगा Base में ही रहता आया हूँ, तो मेरे से अभी इतना अर्ली में खेला नहीं जा रहा ढंग से, क्योंकि मेरे को कुछ ऐसी चीज़ों की आदत है जो कि बहुत ही एंड गेम में हमें मिलती है, जैसे कि एलिट्रा एंड गोल्डन कैरेट्स, ऐसी चीज़ें, और बड़े बड़े स्टोरेज सिस्टम, हॉपर्स, आयरन, मतलब क्या बताऊँ। इस बार जो मैं अपना मेगा Base बनाऊंगा वो वाटर के क्लोज बनाऊंगा शायद, लेकिन एट the same time मुझे जंगल या सवाना में बनाने का भी मन कर रहा है। हम देखेंगे। हाँ, हम नेदर पोर्टल बनाएंगे, हम एक पूरी लाइन बिछाएंगे उसकी आइस की, और जहाँ भी हमें मिलेगा स्पॉट हम वहीं पे अपना मेगा Base बना लेंगे। लेकिन उसमें अभी लगेंगे 2-3 एपिसोड और लगेंगे वहाँ तक जाने के लिए। फ़िलहाल हम व्हाट, हमें ओक लॉक से बर्च सैपलिंग मिली, अजीब है बट कोई नहीं। I have collected some oak logs, मतलब इतने तो इनफ रहेंगे, लेकिन जितनी भी मेरे को सैपलिंग मिली है वो मैं घर के पास ही अपनी प्लांट कर देता हूँ, ताकि मेरे को इतना दूर ना जाना पड़े वुड के लिए। और मैं जितने भी ट्रीज़ काटूंगा एटलीस्ट उसके बदले एक ट्री तो लगाऊंगा ही, क्योंकि माइनक्राफ्ट में ट्रीज़ भी उतने इम्पोर्टेंट हैं। ओके, मैंने ऑलमोस्ट अपनी सारी आयरन सप्लाईज 5 ब्लास्ट फर्नेस बनाने में लगा दी हैं। I don't know मैं अपने आप को कैसे सुधारूंगा, मेरे को आदत है ज़्यादा सप्लाईज यूज़ करने की। अब मैं लगाऊं कहाँ इसे? मे बी एक ऊपर, यहीं लगा देते हैं। तो मैंने कुछ बिल्डिंग ऑफ कैमरा करी थी, कुछ नहीं ऑलमोस्ट सब बिल्डिंग मैंने ऑफ कैमरा करी थी। तो जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ से मैंने ब्लास्ट फर्नेस हटा दिए हैं। हमारा बेडरूम यहाँ पे है, लेकिन यहाँ पे एक पेंटिंग है जो कि मेरे को काफ़ी पसंद आई। और शील्ड है हमारे पास, ये देखिए, welcome to our second floor. Second floor पे हमारी ब्लास्ट फर्नेस और दो नॉर्मल फर्नेसेस हैं, और ये लोग गधे अभी तक गए नहीं हैं, but we are going to ignore them for now, let them do their thing. ये अपने आप को क्यों नहीं मार लेते हैं। तो यहाँ पे एक छोटा सा हॉलवे है जो कि मैं एन्चांटिंग रूम में बदलूंगा बाद में मे बी। और ये सब ग्लास मैंने लगाया है, ग्लास पेन्स, ये सस्ते भी होते हैं और डेप्थ भी देते हैं हमारे बेड में। यहाँ भी एक बेडरूम है और यहाँ पे एक हॉल है, और ये है हमारी बालकनी। ये काफ़ी बड़ी है, हम इस पर रन कर सकते हैं और जब मर्जी समुद्र में कूद सकते हैं। मेरे को शूट करेगा लग रहा है ये। मेरे को अभी तक बैड ओमेन नहीं चाहिए, क्योंकि अगर मेरे पास बैड ओमेन आया जो कि एक पिलेजर को मारने से होता है, तो मैं जैसे ही किसी विलेज में जाऊंगा वहाँ पे रेड पड़ जाएगी, और मैं चाहता नहीं हूँ कि हमारे सामने वाला Village raid का शिकार हो। तो इस वजह से हम अभी उन्हें यहीं पे छोड़ देंगे। मैं बाहर जाना चाहता हूँ और ये पता नहीं कहाँ पे छुप के बैठे हैं। एक काम करता हूँ, भाग के निकलना पड़ेगा हमें। तो मैं वहाँ से अपना घर देखना चाहता हूँ और आपको दिखाना चाहता हूँ कि कैसा दिखता है ये बाहर से। और भागो, मैंने अभी तक बोट नहीं बनाई, sorry. So this is how our base looks like.
यहाँ पे इतनी सारी शीप्स हैं तो मे बी मैं अभी शेयर्स बना के इन्हें काट लूँगा, लेकिन देखो एक बार रूफ लगने के बाद कितना सही लगेगा। I mean डब्बा है, लेकिन अब क्या करें। तो मैंने अभी रेडर्स को मारा और फॉर सम रीज़न मेरे को बैड ओमन इफेक्ट नहीं मिला, लेकिन मेरे को उनका क्रॉसबो मिल गया। मेरे को थोड़ी सी बोन मील चाहिए क्योंकि मेरे को थोड़े से पेड़ उगाने हैं अपने एरिया में। और यार मेरे पास आयरन स्वॉर्ड है, आयरन स्वॉर्ड से क्यों नहीं मर रहा ये इतनी जल्दी? ओके वाओ, हाँ इसने ड्रॉप ही नहीं किया कुछ। एरोस का मैं क्या कर लूँगा, मे बी क्रॉसबो में यूज़ कर सकता हूँ, लेकिन अभी मेरे को क्या ज़रूरत है। And now it's time to make our first boat. Wait a minute, shovel से नहीं बनती अब? ओ हाँ, वो पॉकेट एडिशन में शवल चाहिए होता है हमें। सो हम इसे वापस से वुड में कन्वर्ट नहीं कर सकते। Maybe will use it. So क्योंकि अब हमारे पास बोट आ चुकी है, अब समय है थोड़ी एक्सप्लोरिंग का। मैंने एरिया को अपने इतना अच्छे से नहीं देखा है। मुझे अभी सामने कुछ दिखा और वो है एक रेक्ड शिप। तो इसमें हमें कुछ बढ़िया लूट मिल सकती है, मे बी ट्रेजर मैप मिल सकता है, हम ट्रेजर हंट पे जा सकते हैं। और दूसरी तरफ हमारे एक डेजर्ट बायोम है, तो शायद वहाँ पे विलेज मिले हमें। ओ यहाँ पे मैग्मा ब्लॉक्स है नीचे, तो मेरे को ध्यान देना होगा वरना ये मेरी पूरी बोट लेके चले जाएंगे और मेरी वाट लग जाएगी। मतलब मेरे पास शायद और वुड भी नहीं है और बोट बनाने के लिए, बट मे बी शिप को हम तोड़ के और वुड ले सकते हैं। तो इनका कुछ करना पड़ेगा, मे बी हम उसे यूज़ कर सकते हैं। अगर मेरे पास एक्वा एफिनिटी होता तो मैं अभी जाके मैग्मा ब्लॉक्स ले लेता। फ़िलहाल ये चाहिए हमें। मैंने नीचे स्पॉट कर लिया है कि कहाँ पे है चेस्ट, अब मैं सीधा उसके लिए जा रहा हूँ। And looky looky at my chest. Okay, it was not so good experience और मैं मर रहा हूँ। I think मैंने टाइम ही वेस्ट किया यहाँ के। लेकिन look, we have got a helmet. और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए मैं कैसा लग रहा हूँ। Look at my shiny helmet.
और अब हम हेड कर रहे हैं इस डेजर्ट की तरफ, क्योंकि वहाँ पे हम फाइंड कर सकते हैं एक desert village, maybe a creeper temple. मैंने शायद वहाँ पे कुछ स्पॉट किया था, अब I don't know कि वो एक सैंड का पाइल था या फिर कोई विलेज। मैंने मार्क कर लिया अपनी लोकेशन। और शुगर केन भी हमें ले लेना चाहिए क्योंकि ये कुछ रेसिपीज़ में हमारे काम आएगा, maybe paper, maybe sugar बनाने में। मैं पूरी 2 माइनक्राफ्ट डेज से इस डेजर्ट में घूम रहा हूँ और हमने फाइनली एक क्रीपर टेम्पल स्पॉट कर लिया है। अब I don't know आप क्रीपर टेम्पल बोलते हो इसे या फिर Dessert temple, बट मैं क्रीपर टेम्पल बोलता हूँ क्योंकि नीचे जाके ब्लास्ट होता है एक। अब मैं आपको सिखाऊंगा कि कैसे क्रीपर टेम्पल लूटते हैं। सबसे पहले पूरी प्लेस को लाइट अप कर दीजिए, क्योंकि अगर यहाँ पे मॉब स्पॉन हुए और आप नीचे लूट लेने गए तो मे बी मॉब स्पॉन होके सीधा आपके पास आएगा और मे बी वो प्रेशर प्लेट को एक्टिवेट कर देगा, जिसके कारण आप उस मॉब के साथ उड़ जाओगे। और कभी भी बीच वाला ब्लॉक नहीं तोड़ना चाहिए, साइडों से तोड़ के नीचे की ओर जाना चाहिए। ओप्स, अगर एक भी एंटिटी उस प्रेशर प्लेट पे गिरी, चाहे वो आइटम हो या फिर मैं खुद या कोई मॉब, तो ब्लास्ट होगा। ओह, मेरी इन्वेंट्री खाली होनी चाहिए थी, मेरे पास स्पेस नहीं है लूट के लिए। सस्पिशियस ड्यू, क्या करूँ मैं। तो अब हम ऑलमोस्ट नीचे पहुंच चुके हैं, तो हमें सबसे पहले ये प्रेशर प्लेट हटानी है क्योंकि नीचे इसके TNT है। यहाँ पे भी लाइट अप कर देता हूँ। और लूट क्या है? ओह, horse armour, bones, okay, maybe. और ऑब्वियसली हम ये गोल्डन एप्पल ले जा रहे हैं और हॉर्स आर्मर भी मैं शायद ले जाऊंगा। वैसे मेरा मन तो डायमंड हॉर्स आर्मर का था, लेकिन ये भी चलेगा। ओके, गोल्ड इनगट्स, ये मस्त है। एक और हाँ, हम ये गन पाउडर भी ले जा रहे हैं और स्ट्रिंग्स भी। डायमंड हॉर्स आर्मर, यस, मैं इसे ले जा रहा हूँ। ओके नाइस। उप्स, मुझे वो बोन्स बोन मील में कन्वर्ट नहीं करनी चाहिए थी। मैं फंस गया। और अब हमारी लूट यहाँ पे कंप्लीट हो चुकी है और ऑब्वियसली मैं यहाँ से TNT भी लेके जाऊँगा। तो ये लूट काफ़ी सक्सेसफुल रही। Maybe, oh my God, वहाँ भी क्या एक विलेज है, Savanna village. Oh yes it is.
अगर मेरे को यहाँ पे एक लाइब्रेरी मिलती है तो मतलब मज़ा ही आ जाएगा, मैं इंचांटिंग कर पाऊँगा। नोप नोप, ऐसा नहीं है, यहाँ पे कोई भी लाइब्रेरी नहीं है, लेकिन मैं ये बैनर्स ज़रूर लेके जाऊँगा। मैंने पूरा विलेज ढूंढा और मेरे को एक भी लाइब्रेरी नहीं मिली। मुझे ये शुरू से ही पता था और अब मैं जाके ये एडमिट कर रहा हूँ कि हम लॉस्ट हो चुके हैं। मुझे घर का रास्ता याद नहीं, मुझे ये याद नहीं मैंने बोट कहाँ रखी थी, and we are completely lost. I know हमें ईस्ट की तरफ जाना है और हम वही करेंगे। <laughs> Never ever जज ability of Kreative Ladka. <laughs> बाका यारो। एक और रेक्ड शिप, यस प्लीज। और अब मेरे को ये भी पता है कि कहाँ पे होती है इनकी loot chest, so it would be pretty easy. ये रही चेस्ट। ओके, बहुत ही घटिया बकवास, जो सबसे घटिया किस्म के लूट कह सकते हैं हम इसे। And we are lost again. मुझे याद नहीं मेरा घर किधर था, मे बी था वो -200x और -300z। But अच्छी बात यह है कि इस बार हम बोट पे हैं। मेरे को बस इतना पता है कि हमारा जो एरिया था वो आइस से सराउंडेड था और हम गलत डायरेक्शन में जा रहे हैं। बुरी बात यह है कि रात हो चुकी है और अच्छी बात यह है कि ये एरिया थोड़ा जाना पहचाना सा लग रहा है। वहाँ विलेज है और ये है मेरा घर। सॉरी मिस्टर स्केलेटन, कल आऊँगा मैं। We also should light up this area क्योंकि यहाँ पे भी मॉब स्पॉन हो सकते हैं और इस लाइट को मैं दूर से देख सकता हूँ तो पता रहेगा कि ये मेरा घर है। So what is the progress of our Minecraft today? हमने कुछ एमरल्ड्स ढूंढे, कुछ हॉर्स आर्मर्स। एक मिनट, डायमंड हॉर्स आर्मर को क्या हम वापस डायमंड में कर सकते हैं? मेरे को पता है नहीं हो सकता, लेकिन हाँ नहीं हो सकता। तो आज के एपिसोड में हमने ये सब चीज़ें ढूंढी और मैं काफ़ी खुश हूँ इन चीज़ों से। और मे बी अब टाइम आ चुका है इस एपिसोड को यहाँ पे ख़त्म करने का। हमने अपना घर भी ऑलमोस्ट कंप्लीट कर लिया है। यहाँ पे मैं क्राफ्टिंग टेबल रखने की सोच रहा हूँ क्योंकि जैसे सुबह उठते ही मेरे को कुछ क्राफ्ट करना हुआ तो इसी बहाने मैं कुछ गोल्डन कैरेट्स बना लेता हूँ क्योंकि मेरे को गोल्डन कैरेट्स की बहुत ज़रूरत है और मेरे को उनकी बहुत याद आती है। बहुत ही अच्छा फूड सोर्स है गोल्डन कैरेट्स। अब मेरे पास 17 गोल्डन कैरेट्स हैं और 5 normal carrots. Let's just eat one.
So guys I really hope कि आपको ये एपिसोड पसंद आया होगा, और प्लीज़ गाइज मेरे को स्पैम मत किया करो कि अगला एपिसोड निकाल, अगला एपिसोड निकाल, क्योंकि इस गेम को खेलने में मेरे को बहुत टाइम लगता है। मतलब मैं 3-4 दिन खेलता हूँ और उसके बाद जाके एक एपिसोड निकल पाता है। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ Like कर देना और अपने गेमर फ्रेंड्स को भी इसे शेयर कर सकते हो। बाकी सब्सक्राइब तो आपके हाथों में है। मैंने सुना है कि 72% of you guys have not subscribe to me, so please subscribe guys. और नेक्स्ट एपिसोड में हम जाने वाले हैं नेदर। और हाँ, मुझे ये टोपी उतारने की ज़रूरत है, ये बिल्कुल भी अच्छी नहीं है। मैं कुछ गियर डालूंगा अगले एपिसोड में। मेरे स्क्रीनशॉट को इग्नोर मारना वहाँ पे। और भी अलग अलग तरह के माइनक्राफ्ट कंटेंट जल्द ही आता रहेगा मेरे चैनल पे। See you guys in the next video. Bye.